नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र की नई नई जानकारी हम प्रसारित करते रहते हैं। ऐसी जानकारी जो कि आपको आपकी समस्याओं से मुक्ति दिला सके। और सबसे बड़ी बात, जानकारी का स्तर ऐसा रहता है कि जिसे कि आप लोग आजमा सकते हैं अत्यंत सरलता के साथ, और सबसे बड़ी बात, उसका प्रतिफल भी अति शीघ्र ही आप लोग प्राप्त करते हैं। ऐसी जानकारी ज्योतिष शास्त्र से हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। आज भी एक ऐसी ही जानकारी आप लोगों के लिए हम प्रसारित कर रहे हैं। ज्योतिष शास्त्र में माना जाता है कि यदि किसी व्यक्ति पे लंबे समय से परेशानियां चल रही हैं, विपदाएं चल रही हैं और कोई मार्ग नहीं मिल रहा है, तो ज्योतिष शास्त्र में इन सब परेशानियों में किसी ग्रह का कोई योगदान हो ना हो, राहु ग्रह का योगदान अवश्य ही होता है। यदि परेशानियां लंबे समय से चल रही हैं और कोई मार्ग नज़र नहीं आ रहा हो, तो ज्योतिष शास्त्र में जिस व्यक्ति के पास जन्म पत्रिका आदि कुछ नहीं होती है, तो ज्योतिषी यही कहता है कि यह राहु ग्रह की का प्रकोप है, आप राहु ग्रह से संबंधित उपाय करिए तो आपको आपकी समस्याओं का समाधान मिल जाएगा। दूसरी बात, यदि जन्म कुंडली में राहु ग्रह की स्थिति खराब है और आप परेशानियों से युक्त हैं, परेशानियां आपको घेरे हुई हैं और आप उनसे मुक्ति प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, तो राहु ग्रह का आज जो हम आप लोगों के लिए उपाय लेकर आए हैं, इस उपाय को यदि आप आजमाते हैं तो कब आप समस्याओं से बाहर निकल जाते हैं यह आपको भी पता नहीं चल पाता। इसके अतिरिक्त राहु ग्रह को छोड़िए, आप पे निरंतर लगातार यदि समस्याएं बनी हुई हैं और कहीं से कोई मार्ग नहीं मिल पा रहा है, तो भी यह उपाय, क्योंकि हम कह चुके हैं किसी ग्रह का कोई योगदान हो ना हो, राहु ग्रह का योगदान अवश्य ही होता है, तो यह उपाय आपको आपकी समस्याओं से मुक्ति दिला सकता है। अत्यंत सरल है, कोई भी व्यक्ति इसे आजमा सकता है और तुरंत ही इसका चमत्कारिक प्रतिफल प्राप्त कर सकता है। तो बताया गया है जब समस्याएं निरंतर चल रही हों या जन्म कुंडली में राहु ग्रह का प्रकोप चल रहा हो, उस वजह से समस्याएं हैं, तो यह तीन चीज़ें भूल कर भी व्यक्ति ने नहीं करनी चाहिए। ऐस-, यदि यह तीन चीज़ें व्यक्ति नहीं करता है तो राहु ग्रह धीरे-धीरे शांत हो जाते हैं और उस जातक से, उस व्यक्ति से राहु ग्रह प्रसन्न हो, उससे अपना हाथ पीछे खींच लेते हैं और उसे परेशानियों से मुक्त कर देते हैं। तो इनमें जो पहली चीज़ बताई गई है, जब कभी भी परेशानियों से व्यक्ति घिरा हुआ है लंबे समय से या राहु ग्रह का प्रकोप है, तो भूल कर भी उसने अपने सर पे बालों में कभी भी लाल या भूरे रंग का प्रयोग नहीं करना चाहिए। स्त्री हो पुरुष हो, जैसे लोग करते हैं लाल मेहंदी आदि लगाते हैं, तो इस अवधि में जब परेशानियां लंबे समय से हम कह चुके हैं किसी ग्रह का योगदान हो न हो, राहु ग्रह का योगदान अवश्य ही होता है। तो कभी भी बालों को रंगना नहीं चाहिए। इसके अतिरिक्त महिलाओं ने कभी भी जैसे हाथों में, नाखूनों में नैंग पॉलिश आदि वो लगाती हैं तो लाल या ब्राउन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और इस अवधि में महिलाओं पर यदि समस्याएँ हैं, परेशानियों से घिरी हुई है, तो लिपस्टिक आदि भी लाल या ब्राउन कलर की ही होती है, तो भूल कर भी नहीं लगानी चाहिए। ये पहली ऐसी चीज़ है जिसे अवश्य ही ध्यान में रखना चाहिए। दूसरी चीज़ बताई गई है कि कभी भी अपने छत पे भार नहीं देना चाहिए, छत को हल्का रखना चाहिए। दूसरी चीज़, छत यानी कि छत में माना जाता है राहु का वास होता है, तो कभी भी जैसे कपड़े हैं, शुक्रवार को विशेष तौर पर, अन्य दिनों की बात अलग है, शुक्रवार के दिन भूल कर भी घर के ऊपर पे भार नहीं देना चाहिए, कोई भारी वस्तु आदि नहीं रखनी चाहिए और गीले कपड़े या किसी प्रकार के कपड़े छत पे इस दिन नहीं टांगने चाहिए। हो सके संभव तो इस दिन छत की सफाई कर उसे हल्का कर देना चाहिए, उसकी जो गंदगी भार आदि है उसे दूर कर देना चाहिए, जिससे कि राहु ग्रह अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं और व्यक्ति को परेशानियों से मुक्ति दिलाते हैं। कहने का तात्पर्य है कि छत पे भार ना दें, कोई वस्तु ना रखें, कोई कपड़े आदि शुक्रवार के दिन ना डालें और हो सके तो हल्का कर लें, कोई चीज़ उस पर भारी चीज़ है तो उसे हटा लें फ्राइडे के दिन, या सफाई आदि कर लें। तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण चीज़, राहु का जो रूप माना गया है वह गंदा माना गया है, मैला माना गया है, भद्दा माना गया है, कुरूप माना गया है। तो शुक्रवार के दिन स्त्री हो पुरुष हो, इस दिन साबुन का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, सेंट आदि का छिड़काव स्वयं पर ना करें, कोई खुशबूदार तेल आदि का इस्तेमाल ना करें। इससे माना जाता है कि राहु ग्रह रुष्ट हो जाते हैं, अपने साथ वह इस चीज़ को छेड़खानी मानते हैं, अपने रूप के साथ वह इसे छेड़छाड़ मानते हैं और व्यक्ति से वह रुष्ट हो जाते हैं। तो भूल कर भी शुक्रवार के दिन स्त्री हो पुरुष हो, साबुन, खुशबूदार साबुन या साबुन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, तेल आदि खुशबूदार नहीं लगाना चाहिए, सेंट आदि का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इस दिन वैसे ही सरलतापूर्वक स्नान कर लें, बिना साबुन आदि के, सरल रहिए। पहले दिन आप कर सकते हैं, पहले दिन स्नान आदि में आप अन्य चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं पहले दिन या अगले दिन, लेकिन फ्राइडे के दिन, शुक्रवार के दिन इन चीज़ों से बचना चाहिए। माना जाता है कि राहु अपने साथ इसे छेड़खानी मानते हैं, छेड़छाड़ मानते हैं, ऐसा बताया गया है, और वह व्यक्ति से रुष्ट हो जाते हैं, कुपित हो जाते हैं और अत्यधिक मात्रा में उस पर अपना जो दंड होता है, कुफल होता है, उसमें वृद्धि करते हैं। तो यह तीन चीज़ें काफ़ी महत्वपूर्ण मानी गई हैं। यदि आप पर निरंतर परेशानियां चल रही है, निरंतर विपदाएं चल रही है, कहीं से कोई मार्ग नहीं मिल रहा है, या जन्म कुंडली में राहु ग्रह का प्रकोप आप पे चल रहा है, राहु ग्रह की पीड़ा आप पर चल रही है, तो इन तीन चीज़ों से हमेशा ही बचना चाहिए, ऐसा बताया गया है। और भी कई ऐसी जानकारियां हैं पूर्व में हम आप लोगों के लिए लेकर आए हुए हैं, तो यह जानकारी हम आज तक आप लोगों के लिए नहीं लाए हुए थे, तो आज आप लोगों के लिए यह जानकारी भी हम लेकर आए। तो ध्यान रखिए, इन तीन चीज़ों से हमेशा ही बचाव करिए, और जिससे कि राहु ग्रह आप पर प्रसन्न हो जाएंगे अतिशीघ्र। राहु ग्रह वह ग्रह है जो कि व्यक्ति पर अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। कोई भी ग्रह इतनी शीघ्र प्रसन्न नहीं होता जितने शीघ्र राहु, केतु या शनि जैसे ग्रह प्रसन्न होते हैं। शनिदेव भी थोड़ा देर में प्रसन्न होते हैं, किंतु राहु और केतु पे तो थोड़ा सा भी आप ध्यान दे देते हैं तो वह अतिशीघ्र प्रसन्न होकर आपको वो फल देते हैं जिसकी आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। तो जानकारी यदि आप लोगों को पसंद आई तो आगे बढ़ाकर आप इसे शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से आग्रह रहता है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। नियमित निरंतर आपको बहुत अच्छी अच्छी जानकारी मिलेगी। हर ग्रह से संबंधित जानकारी हमारे चैनल पे आई हुई है, पड़ी हुई है, देखिए और आनंद लीजिए और अपनी समस्याओं से मुक्ति प्राप्त करिए। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।